गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। <clears throat> तो पीजीबीपी चल रहा था और आज पीजीबीपी के भी उस मुकाम पे आ गए हैं जो सबसे टेक्निकल है। आज हम टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं। आज का जो हम लोगों का सेक्शन रहेगा सेक्शन 32, डेप्रिसिएशन कैसे क्लेम होता है अंडर Income Tax Act. मतलब Income Tax Act में अगर हम बिजनेस कर रहे हैं तो वहाँ पे डेप्रिसिएशन कैसे क्लेम होता है <coughs> वो डिस्कशन करने जा रहे हैं हम। सेक्शन 32 <coughs> पॉसिबल है एक क्लास में पूरी भी ना हो, ठीक है। क्वेश्चंस भी बहुत सारे देखने, बहुत सारी चीज़ें हैं डेप्रिसिएशन में देखने वाली, समझने वाली, तो प्लीज़ ध्यान दीजिएगा। और अब ये वाली क्लासेस जो हैं पूरी कंसंट्रेशन से, मतलब थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं हो सकते। कुछ भी आपने स्किप किया तो आगे तक की चीज़ें आपकी ख़राब हो जाएंगी डेप्रिसिएशन, क्योंकि बीच में एक भी स्टेप आपने स्किप कर दिया तो आगे की चीज़ें सारी की सारी ख़राब हो जाएंगी। तो प्लीज़ ज़रा ध्यान दें। हाँ जी बेटे, तो डेप्रिसिएशन सेक्शन 32 मैं टेक्निकली जो एक्ट में लिखा है उसके हिसाब से नहीं, मैं अपनी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से अपनी तरीके से आपकी सेक्शन 32 को लेकर, डेप्रिसिएशन को लेकर अंडरस्टैंडिंग क्रिएट कराऊंगा। आप उतना समझिएगा, उसके बाद कहीं हम लोगों को मौका मिलेगा तो एक्ट में चलेंगे, क्योंकि एक्ट में कुछ समझने वाला है नहीं। सेक्शन 32 में कोई आपसे थ्योरी थोड़ी ना पूछेगा, वो तो अल्टीमेटली आपको डेप्रिसिएशन क्लेम करना होगा कि आपको डेप्रिसिएशन कैसे क्लेम करना है, कितना क्लेम करना है, ठीक किया नहीं किया, तो वो वाली बातें करेंगे। आ जाओ जाओ। देखो दोस्त, अब हमारा टॉपिक शुरू हो रहा है डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन हम लोगों ने सबसे पहले बचपन में पढ़ा था अकाउंट्स में, अब तो बचपन ही कहूँगा, ठीक है ना, बहुत छोटे बच्चे थे जब हम लोगों ने पढ़ा था। और अब हम पढ़ने जा रहे हैं टैक्सेशन में, ठीक है ना, टैक्स लॉज में। तो टैक्स लॉज में डेप्रिसिएशन कैसे क्लेम होता है, ठीक है बेटे। अकाउंट्स में हम लोगों ने पढ़ा था इलेवेंथ में कि हम लोगों के दो मेथड होते हैं डेप्रिसिएशन क्लेम करने के। एक होता है डब्ल्यू डी वी मेथड, जिसे हम कहते हैं return down, return down value method, ठीक है, और एक होता है S L M method, straight line method, straight line method of depreciation. यहाँ पे क्या होता था सर बेटे, यहाँ पे हम लोग अगर हज़ार रुपए की असेट खरीद रहे हैं, दस हज़ार ही लगा लो, ठीक है, और at the rate of ten percent वो डेप्रिशिएट होनी है, तो एक हज़ार रुपये का डेप्रिसिएशन लगेगा, बचेगी वैल्यू नौ हज़ार। तो नौ हज़ार जो डेप्रिशिएटेड वैल्यू आई है उसके ऊपर फर्दर डेप्रिसिएशन लगेगा नौ सौ रुपये, ये रह गई एटी वन हंड्रेड रुपीज़। इसके ऊपर फिर डेप्रिशिएटेड वैल्यू के ऊपर फिर डेप्रिसिएशन लगेगा, और इस हिसाब से ये डेप्रिसिएशन लगता जाता था। डन है, ओके।
और स्ट्रेट लाइन मेथड क्या होता था सर? स्ट्रेट लाइन मेथड होता था कि दस हज़ार रुपये का असेट लिया, ठीक है, और at the rate of ten percent अगर डेप्रिशिएट होना है तो पहले साल भी हज़ार रुपये का डेप्रिसिएशन, वैल्यू बची नौ हज़ार रुपये, लेकिन दूसरे साल भी अब जो ओरिजिनल कॉस्ट है हमारी, इसे ओरिजिनल कॉस्ट मेथड भी कहते थे, ठीक है, ओरिजिनल कॉस्ट है उसी के ऊपर डेप्रिसिएशन लगेगा दस परसेंट का, तो हज़ार रुपये फिर लगा, तो ये हमारी वैल्यू आ गई आठ हज़ार रुपये, और फिर दोबारा हज़ार रुपये ही डेप्रिसिएशन लगेगा, और इस हिसाब से ये चीज़ें चलती चली जाएंगी। तो ये था हमारा अकाउंट का डेप्रिसिएशन। अब आ रहे हैं हम टैक्सेशन में। टैक्सेशन वाले कहते हैं हमारे हिसाब से भी भैया दो मेथड है डेप्रिसिएशन क्लेम करने के, एक है डब्ल्यू डी वी मेथड और एक है स्ट्रेट लाइन मेथड। ये लोग भी कह रहे हैं कि हमारे दो ही मेथड हैं, जैसे आपके दो मेथड थे, ठीक है, डब्ल्यू डी वी मेथड और स्ट्रेट लाइन मेथड। लेकिन हम लोगों का जो स्ट्रेट डब्ल्यू डी वी मेथड है, return down value method, return down value method, ये थोड़ा सा आपसे अलग है। मैंने कहा कैसे अलग है? कहने लगे पहले तो ये समझो कि हमारे टैक्सेशन में जो असेट्स की कैटेगरी है वो असेट्स की कैटेगरी कैसे है। मैंने कहा बताओ। कहने लगे चाहे आप डब्ल्यू डी वी मेथड लगा लो चाहे एस एल एम मेथड लगा लो, हमारे असेट्स की कैटेगरी कैसे है। असेट्स हम लोग कैसे बांट रहे हैं, एक होते हैं टेंजिबल असेट्स, मैंने कहा अच्छा जी, और एक होते हैं हमारे इंटेंजिबल असेट्स, मैंने कहा वेरी गुड, ठीक है। तो एक टेंजिबल असेट्स और एक इंटेंजिबल असेट्स। टेंजिबल असेट्स में ध्यान दीजिएगा, टेंजिबल असेट्स की इन्होंने कैटेगरी बनाई building, plant and machinery and furniture fixtures, furniture and fixtures. ये हम लोगों की तीन कैटेगरी बनाई इन लोगों ने टेंजिबल असेट्स में, और इंटेंजिबल असेट्स में कोई कैटेगरी नहीं बताई। कहने लगे जो इंटेंजिबल असेट्स हैं आपको पता ही होता है कौन से होते हैं, ठीक है ना, और वो जो असेट्स होंगे इंटेंजिबल असेट, जैसे कॉपीराइट हो गई, ट्रेडमार्क्स हो गए, पेटेंट्स हो गए, ये हमारे इंटेंजिबल असेट्स हैं, इनके ऊपर डेप्रिसिएशन क्लेम कर लीजिए। तो पहले तो इन्होंने मेरे को ये समझाया कि असेट्स टेंजिबल और इंटेंजिबल होते हैं, डेप्रिसिएशन आपको ही सभी लगा। और फर्दर टेंजिबल असेट्स में तीन कैटेगरी बनाई इन लोगों ने, कौन कौन सी, building, plant and machinery, furniture and fixture. चाहे आप डेप्रिसिएशन एस एल एम से लगाओ चाहे डब्ल्यू डी वी से लगाओ, ये असेट्स की कैटेगरी है, मतलब एक तरह से चार, कौन कौन से, building, plant and machinery, furniture fixtures और लास्ट इंटेंजिबल असेट्स। ये चार कैटेगरी डब्ल्यू डी वी में भी रहेंगे और एस एल एम में रहेंगे। मैंने कहा ठीक है सर, समझ में आ गई बात। कहने लगे अब जरा ध्यान से समझो। मैंने कहा बताओ सर। कहने लगे डब्ल्यू डी वी मेथड जब आप अकाउंट में लगाते थे तो क्या करते थे? मैंने कहा सर ऐसे करते थे।
तो कहने लगे अगर आपने दो प्लांट एंड मशीनरी खरीद ली होती तो, कहने लगे, मैंने कहा सर उसे हम प्लांट एंड मशीनरी वन कह देते और प्लांट एंड मशीनरी टू का अलग से डेप्रिसिएशन निकालते, सेम रेट ऑफ डेप्रिसिएशन होता तो भी अलग अलग निकालते। मैंने कहा हाँ सर अलग अलग निकालते। वहां पे तो हम जरा ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ। मैंने कहा अकाउंट्स में तो मैंने इन्हें बताया अकाउंट्स में हम days wise, days wise and asset wise depreciation लगाते हैं, मतलब हर असेट के लिए डेप्रिसिएशन अकाउंट अलग, चाहे वो पी वन एक ही डेप्रिसिएशन एक ही मशीनरी अकाउंट में, अ, एम वन एम टू करके बना दे, ठीक है ना, लेकिन एक तरह से हर असेट के लिए अपना डेप्रिसिएशन अकाउंट अलग, प्लस डेज वाइज कैलकुलेशन। मतलब क्या कि अगर मार्च में हम लोगों ने दस मार्च को भी असेट खरीदा तो भी हम उसके ऊपर इक्कीस दिन का डेप्रिसिएशन लगाएंगे। सर कहने लगे क्या है यार तुम बेकार हो अकाउंट वाले, चिंदी चोर हो, ये एक एक दिन की कैलकुलेशन रखते हो, कैसी बातें करते हो। कहने लगे कि हम डब्ल्यू डी वी मेथड अपने हिसाब से बनाएंगे। मैंने कहा बताओ सर। कहने लगे देखो हम लोगों ने आपको टेंजिबल असेट्स की कैटेगरी बनाई है। मैंने कहा हाँ। तो इन्होंने हमें टेंजिबल असेट्स की कैटेगरी बताई थी, टेंजिबल असेट्स की कैटेगरी बताई, टेंजिबल असेट्स की बात कर रहा हूँ अभी मैं, या फिर मैं सारे असेट्स की बात कर लेता हूँ। कहने लगे हम लोगों ने आपको असेट्स की कैटेगरी बताई है। मैंने कहा हाँ। क्या क्या के बताई है? मैंने कहा आपने मेरे को कहा है कि आपके असेट्स होते हैं बिल्डिंग, प्लांट एंड मशीनरी और फर्नीचर फिक्सचर्स, और एक हो गया इंटेंजिबल असेट्स। कहने लगे बस। अब इन्होंने मेरे को कहा कि building depending upon the nature of its use, कि किस पर्पस के लिए यूज हो रही है, डिपेंडिंग अपॉन द यूज, हम लोगों ने यहां पे मशीनरी के तीन तरह के डेप्रिसिएशन के रेट फिक्स कर रखे हैं। मैंने कहा ये क्या बात हुई? मैंने कहा बिल्डिंग तो वही है। कहने लगे हाँ बिल्डिंग वही है, लेकिन उसके यूज के हिसाब से हम लोगों ने उसके अलग-अलग रेट्स फिक्स कर रखे हैं। मैंने कहा वाह। जैसे इन्होंने मेरे को एग्जांपल दिया, कहने लगे रेजिडेंशियल बिल्डिंग है और उस पर डेप्रिसिएशन चाहिए तो पांच परसेंट का डेप्रिसिएशन, ऑफिस की बिल्डिंग है, फैक्ट्री बिल्डिंग है तो उसके ऊपर दस परसेंट का डेप्रिसिएशन। मैंने कहा बहुत अच्छी बात। कहने लगे टेम्परेरी स्ट्रक्चर्स हैं, उसके ऊपर हम आपको चालीस परसेंट तक का डेप्रिसिएशन दे देंगे। मैंने कहा अच्छा। तो इसी तरह इन्होंने कहा कि प्लांट में तो हम लोगों ने और ज़्यादा कैटेगराइजेशन कर रखी है, और ज़्यादा कैटेगराइजेशन कर रखी है, वहाँ पे पंद्रह परसेंट भी है, तीस परसेंट भी है, शायद पच्चीस परसेंट भी है और चालीस परसेंट भी है।
कहने लगे फर्नीचर पिक्चर में कोई नहीं है, वहां पे एक दस परसेंट है और इंटेंजिबल असेट्स वालों को भी पच्चीस परसेंट रखा हुआ है। मैंने कहा अच्छा। कहने लगे अब आपको अगर ये बात समझ में आ गई है तो अब हम लोगों का डेप्रिसिएशन निकालने का तरीका समझो। मैंने कहा बताओ। सपोज आपने फर्स्ट अप्रैल 2021 को अपना बिजनेस अभी स्टार्ट किया है पहली बार। मैंने कहा अच्छा सर। और आपने पांच सात तरीके के असेट्स खरीदे। मैंने कहा जैसे सर? कहने लगे आपने बिल्डिंग ए खरीदी, आपने बिल्डिंग बी खरीदी, आपने प्लांट एंड मशीनरी वन खरीदी, आपने प्लांट एंड मशीनरी टू खरीदी, आपने प्लांट एंड मशीनरी थ्री खरीदी, आपने फर्नीचर वन खरीदा, आपने फर्नीचर टू खरीदा। ये पाँच लाख रुपए का, ये दस लाख रुपए की बिल्डिंग। मैंने कहा अच्छा। ये दो लाख रुपए की प्लांट एंड मशीनरी, ये दो लाख रुपए की प्लांट एंड मशीनरी, ये पाँच लाख रुपए की प्लांट एंड मशीनरी, ये फर्नीचर दो लाख रुपए का, ये फर्नीचर दो लाख रुपए। मैंने कहा ठीक है सर। कहने लगे अब ये बिल्डिंग ये पाँच परसेंट वाली है, ये दस परसेंट वाली है, ठीक है, फर्नीचर पे तो लगता ही दस परसेंट है, ठीक है, ये प्लांट एंड मशीनरी है पंद्रह परसेंट वाली, ये प्लांट एंड मशीनरी है लेट से चालीस परसेंट वाली, और ये प्लांट एंड मशीनरी है पंद्रह परसेंट वाली। मैंने कहा ठीक है। कहने लगे अब हमारी बात ध्यान से सुनो, सेम कैटेगरी पहले देखनी है, सेम कैटेगरी और उसके बाद सेम परसेंटेज, सेम परसेंटेज वाले असेट्स को एक साथ रख दो। Same category plus same percentage वाले असेट्स को एक साथ रख दो, उनको एक साथ रखने को same category plus same percentage वाले असेट्स को एक साथ रखने को हम कहते हैं block of asset. Same category plus same percentage वाले असेट्स को इकट्ठा रखने को हम कहते हैं ब्लॉक ऑफ असेट्स। मैंने कहा मतलब समझाओ सर। कहने लगे बिल्डिंग है कोई पांच परसेंट वाली? मैंने कहा नहीं। कहने लगे बिल्डिंग कोई दस परसेंट वाली है? मैंने कहा बिल्डिंग तो दस परसेंट वाली नहीं है, लेकिन दो फर्नीचर हैं जिनके ऊपर सेम रेट से परसेंटेज लगता है टेन परसेंट। कहने लगे नहीं नहीं, बिल्डिंग में ही दस परसेंट वाली ढूंढो। मैंने कहा नहीं सर बिल्डिंग में नहीं। कहने लगे ये कैटेगरी है हमारी, ये कैटेगरी है, ये कैटेगरी है, तो कैटेगरी चार है बस, उसमें सेम परसेंटेज, उसके अंदर सेम परसेंटेज देखनी है। मैंने कहा सर बिल्डिंग तो फिर एक ही है पांच परसेंट वाली और बिल्डिंग एक ही है दस परसेंट वाली। कहने लगे फिर ये अपने आप में इंडिपेंडेंट हो गए, कोई इनके साथ की और कोई बिल्डिंग पांच परसेंट वाली होती या बिल्डिंग दस परसेंट वाली होती तो इनके साथ एडअप हो जाती। मैंने कहा अच्छा, तो अब प्लांट एंड मशीनरी पंद्रह परसेंट वाली है? मैंने कहा हाँ है सर, ये रही। तो कहने लगे इन दोनों को ऐड कर दो, ये इकट्ठी रखी जाएंगी, ये इकट्ठी रखी जाएंगी। पांच परसेंट वाली बिल्डिंग, सॉरी पंद्रह परसेंट वाली बिल्डिंग और पंद्रह परसेंट वाली प्लांट एंड मशीनरी और दूसरी पंद्रह परसेंट वाली प्लांट एंड मशीनरी, इनको इकट्ठा रखने को हम ब्लॉक ऑफ एसेट कहते हैं। तो इनको इकट्ठा रखा और ये क्या हो गया, ये सात लाख। कहने लगे ये है block of asset, plant and machinery का ब्लॉक ऑफ एसेट। मैंने कहा इसका मतलब सबके ब्लॉक ऑफ एसेट अपने आप में अलग अलग बन गए। हाँ, इसमें दो हैं, बाकी सब में एक एक है। अब जैसे इनका एक हो जाएगा, ये फर्नीचर का, ये चार लाख रुपए का हो गया, बाकी इसका अपने आप में इंडिपेंडेंट होगा, इसका अपने आप में इंडिपेंडेंट होगा, इसका अपने आप में इंडिपेंडेंट होगा। मतलब कहने लगे इसका भी ब्लॉक तो है लेकिन इन ब्लॉक में बस एक ही असेट पड़ा हुआ है, इसमें दो असेट पड़े हुए। कहने लगे और ब्लॉक बनने के बाद असेट की गिनती खत्म, वो ब्लॉक रह जाता है। मैंने कहा समझ में नहीं आई सर। कहने लगे कि कोई ड्राम है तुम्हारे पास, अब उस ड्राम में पंद्रह परसेंट का टैग लगा हुआ है, तो उसमें जो भी चीजें डल गई वो पंद्रह परसेंट का डेप्रिसिएशन लगेगा। अब उसमें ये मत देखो कि उस ड्रम में कितने असेट्स हैं, आप ये देखो उस ड्रम की वैल्यू कितनी है। जैसे कि, जैसे कि समझें इस बात को, समझें इस बात को थोड़ी सी डिटेल में, इस क्वेश्चन के रेफरेंस में रखते हुए, ठीक है। ये हम लोग क्या बना रहे हैं, इधर देखो, ब्लॉक वन बिल्डिंग टेन परसेंट वाली, ब्लॉक टू बिल्डिंग फाइव परसेंट वाली, बल्कि यहाँ पे फाइव परसेंट वाली पहले आनी थी, टेन परसेंट वाली। उसके बाद plant and machinery block three plant and machinery पंद्रह परसेंट वाली, block four plant and machinery चालीस परसेंट वाली, एंड ब्लॉक फाइव फर्नीचर तो होता ही टेन परसेंट वाला है। अब इनको इकट्ठा रखना है। अब मैंने तो एक चार दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे बिजनेस शुरू किया है, तो मेरे पास ओपनिंग डब्ल्यू डी वी ब्लॉक की कुछ नहीं है, ओपनिंग डब्ल्यू डी वी कुछ नहीं है किसी भी ब्लॉक में, लेकिन मैंने परचेजेस की हैं, परचेजेस की हैं। कितनी परचेज की है? बिल्डिंग ए करी है पाँच परसेंट वाले में पाँच लाख रुपए की, ठीक है। बिल्डिंग बी की है टेन परसेंट वाले में, टेन परसेंट वाले में बिल्डिंग बी आई है दस लाख रुपए की। प्लांट एंड मशीनरी पंद्रह पंद्रह वाले में आई है दो, और ये दोनों मिला के हो गई है सात लाख रुपए की, ठीक है। प्लांट एंड मशीनरी चालीस परसेंट वाली आई है दो लाख रुपए की, और उसके बाद फर्नीचर एंड फिक्चर में ये दोनों मिला के हो गए हैं चार लाख रुपए के। कहने लगे बस ये हो गया अपने आप में ब्लॉक। मैंने कहा बढ़िया सर। मैंने कहा सर यहाँ पे परचेज डेट एक चार दो हज़ार इक्कीस है और हो सकता है किसी और असेट की अलग अलग होती। मैंने कहा जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं, इसकी परचेज डेट होती पंद्रह चार, इसकी परचेज डेट होती पंद्रह पाँच, इसकी परचेज डेट होती सोलह पाँच, इसकी परचेज डेट होती सत्रह जुलाई, इसकी परचेज डेट होती दस जुलाई, इसकी परचेज डेट होती दस अक्टूबर, सॉरी दस अगस्त, इसकी परचेज डेट होती दस सितंबर। तो डेप्रिसिएशन तो अलग अलग होना चाहिए। कहने लगे नहीं हम तुम अकाउंट्स वाले की तरह चिंदी चोर नहीं है, हम डेट वाइज डेप्रिसिएशन नहीं लगाते। मैंने कहा क्या मतलब? कहने लगे कि हम आपके अकाउंट्स वालों की तरह ना, आप अकाउंट्स वालों की तरह चिंदी चोर नहीं है कि एक एक दिन के डेप्रिसिएशन के हिसाब से रखें। आपने असेट खरीदा साल में, डेप्रिसिएशन लगा दो, पूरे साल का लगा दो। मैं क्या पूरे साल का? कहने लगे हाँ। माइनस सेल्स, सेल्स का तो यहाँ पे कुछ बताया ही नहीं है। इन्होंने कहा कि माइनस कर देना सेल्स। मैंने कहा मतलब? कहने लगे कि किसी भी ब्लॉक में से कोई असेट बेच दिया तो उसे माइनस कर देना। मैंने कहा माइनस कर देना तो sale price of asset, sale price of asset minus कर देना। जैसे एग्जाम्पल ले लेता हूं थोड़ी देर के लिए, एग्जाम्पल ले लेता हूं कि ये वाला जो फर्नीचर पिक्चर थे ना, ये दो फर्नीचर पिक्चर थे, इसमें से ये एफ वन जो है मैंने पंद्रह मार्च दो हज़ार, एफ वन जो है मैंने पंद्रह मार्च दो हज़ार बाईस को लेट से पच्चीस हज़ार रुपये का बेच दिया। अब एक बात बताओ, इतने दिन तो यूज़ किया ना, कब खरीदा था? दस अगस्त को खरीदा था, बेचा कब है? पंद्रह मार्च को बेचा है, तो इतने दिन का डेप्रिसिएशन लगना चाहिए। कहने लगे ना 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 ना, इतना नहीं चिंदी चोरों की तरह हम काम करते। मैंने कहा मतलब? कहने लगे डायरेक्टली जितने का भी बेचा है, जो भी सेल करके पैसा आया वो माइनस कर दो। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, ये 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 कुछ नहीं, ये भी कुछ नहीं, यहाँ पे पच्चीस हजार रुपये मेरे को माइनस करने हैं, यहाँ पे बचे तीन लाख पिछहत्तर हजार रुपये, यहाँ पे बचे दो लाख रुपये, यहाँ पे बचे सात लाख रुपए, यहाँ पे बचे दस लाख रुपए और यहाँ पे बचे पाँच लाख रुपए। कहने लगे बस ये आ गई है आपकी W D V as on thirty first March twenty twenty two before depreciation. अब इसके ऊपर डेप्रिसिएशन लगा लो, जो भी रेट है इसके ऊपर पाँच परसेंट है ना, तो पाँच परसेंट के हिसाब से लगा लो, तो इसका फाइव परसेंट से मल्टीप्लाई करके हो गया पच्चीस हज़ार, इसका दस परसेंट से मल्टीप्लाई करके हो गया एक लाख रुपए।
ठीक, इसका पंद्रह परसेंट से मल्टीप्लाई करके कितना हो गया, सात लाख इंटू पंद्रह परसेंट, एक लाख पाँच हज़ार आना चाहिए, एक लाख पाँच हज़ार हो गया। ठीक है, इसका चालीस परसेंट से अस्सी हज़ार रुपये और इसका दस परसेंट से सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये। कहने लगे बस ये डेप्रिसिएशन लगे। मैंने कहा बस इतना सा काम था क्या यहाँ पे डेप्रिसिएशन का? कहने लगे और क्या, तुम्हारे अकाउंट वालों की तरह थोड़ी ना एक एक असेट की डिटेल मेंटेन करके रखेंगे और सिंधी जोरों की तरह नंबर ऑफ डेज काउंट करेंगे और उसके हिसाब से डेप्रिसिएशन लगाएंगे। ना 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 ना, इतना काम नहीं कर सकते हम, इतना टाइम नहीं है हमारे पास। हम तो सेम कैटेगरी ऑफ असेट्स को, सेम परसेंटेज वाले असेट्स को इकट्ठा रखेंगे और उसके ऊपर डेप्रिसिएशन लगा देंगे। ओपनिंग मतलब इन्होंने मेरे को क्या कहा <coughs> हर ब्लॉक के लिए फॉर, फॉर ध्यान से सुनो, for every block of asset, every block of asset opening WDV लेनी है हम लोगों ने, ओपनिंग डब्ल्यूडीवी लेनी है एज ऑन हम लोगों के साल के लिए वन फोर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन की। ऐड करनी है इसमें purchases during the year. During the year जो भी हम लोगों ने असेट परचेज किए इस पर्टिकुलर ब्लॉक में, ड्यूरिंग द ईयर जो भी असेट इस पर्टिकुलर ब्लॉक में परचेज किए वो ऐड करने हैं। माइनस सेल्स, सेल्स कौन सी, sale price of asset, sale price of asset minus करनी है। कॉस्ट मत माइनस कर देना, क्या माइनस करनी है, सेल प्राइस ऑफ असेट। जैसे कि मैंने ये इस एग्जांपल में बताया, ये वाला असेट मैंने दो लाख रुपए का लिया था, बेचा पच्चीस हजार का, यहाँ पे पच्चीस हजार माइनस किए ना कि दो लाख रुपए। ठीक है, तो वो माइनस करके मतलब ओपनिंग डब्ल्यूडीवी लिख ली, प्लस लिख कर लिया परचेजेस को, माइनस कर दिया sale price of the assets को, जो बैलेंसिंग फिगर आएगी, जो बैलेंसिंग फिगर आएगी उसके ऊपर डेप्रिसिएशन की परसेंटेज लगा देना, और ये आ गया हमारा डेप्रिसिएशन टू बी क्लेम्ड। समझ में आई बात या नहीं? बस इतना ही असेट, इतना सा आसान टॉपिक है डेप्रिसिएशन का। तो सेम कैटेगरी के असेट्स को, same category plus same percentage के असेट्स को इकट्ठा रख के डेप्रिसिएशन क्लेम करना है, बस। ठीक है, एक क्वेश्चन से और समझाने की कोशिश करता हूं, आ जाओ। देखो, Taxman limited, Taxman limited owns the following assets as on first April 2021। First April 2021। Assets कौन से, कौन से हैं? Building A, building B, building C, ठीक है ना। ये एक्चुअल कॉस्ट ये दे रखी है और डब्ल्यू डी वी ये दे रखी है। जब ओन कर रहा है तो हम लोगों ने तो डब्ल्यू डी वी लेना है, पहले से बिजनेस चला रहा है तो हमें इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना, और इससे भी कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ये दस दस परसेंट वाली है तो इनका इकट्ठा एक ब्लॉक बनाएंगे, ये पाँच परसेंट वाली है। उसके बाद प्लांट में ये पंद्रह पंद्रह परसेंट वाले इकट्ठे रखेंगे, ये चालीस परसेंट वाले इकट्ठे रखेंगे, डन हो गया। तो प्लांट ए बी सी डी और बिल्डिंग ए बी सी, ओके, आगे कहता है, आगे कहता है the company acquires the following asset after one first April 2021। Building D खरीदी है इसने 6 लाख रुपए की, 28 मई 2021 को खरीदी है, 10% का डेप्रिसिएशन लगेगा तो 10% वाले ब्लॉक में ऐड होएगी। बिल्डिंग ई खरीदी है 4 लाख रुपए की, 8 जून को खरीदी है 5% वाली, तो 5% के ब्लॉक में ऐड होएगी। प्लांट ई एफ जी खरीदे हैं चार नब्बे, दो लाख दस हज़ार, एक लाख पचास हज़ार, 12 अगस्त को, 18 सितंबर को, 19 सितंबर को, ये पंद्रह पंद्रह परसेंट वाले में ऐड होएंगे, ये 40% वाले में ऐड होएगा अगर है तो, मेरे ख्याल से है, हाँ है। बिल्डिंग एफ खरीदी है 2 लाख रुपए की 10 मई को, 10% वाले में। अच्छा जी, उसके बाद प्लांट एच खरीदा है 1,30,000 का 5 जून को, 15% वाले में, डन है, ये हो गए। ठीक है, ये परचेज की डिटेल दे दी। नीचे आ जाओ जी, आ जाओ, आगे आ जाओ। उसके बाद कहता है बिल्डिंग ए बेच दी हम लोगों ने जी, कब बेच दी? 11 मई 2021 को बेच दिया 13 लाख रुपए की। अच्छा जी, तो बिल्डिंग ए तो हमें पता है ना कि कौन से ब्लॉक की है, उस ब्लॉक में से माइनस करनी है। उसके बाद प्लांट डी, प्लांट बी बेचा 16/5 को, 20,000 रुपए का बेच दिया, तो प्लांट बी कौन से ब्लॉक से रिलेट करता है वो आपको पता होना चाहिए, तो हम लिख के चलेंगे। प्लांट डी, प्लांट सी, ऐसे ऐसे हम लोगों ने बेच दिया और हम लोगों ने डेप्रिसिएशन लगाना है। आ जाओ जी, क्वेश्चन करते हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान दो। आ जाओ, question number, question number 10, question number 10, computation of depreciation under section 32 for Taxman Limited for assessment year 2022-23। कितने ब्लॉक बनने वाले हैं जरा यहाँ पे देख लें, 1 2 3 4, 4 होप्स ब्लॉक बनने वाले हैं। मैं 5 बना रहा हूँ, मैं 5 बना देता हूँ, देखेंगे कहाँ पे क्या जाना है। ठीक, चलिए आइएगा। Particulars, block 1, block 2, block 3, block 4, block 5। अच्छा, ओपनिंग डब्ल्यूडीवी।
आए जी, सबसे पहले ओपनिंग डब्ल्यू डी वी, तो बिल्डिंग ए और बिल्डिंग बी ओपनिंग डब्ल्यू डी वी इनकी दस परसेंट के हिसाब से ये तेरह पचास और दो लाख पच्चीस हज़ार। तो पहले बिल्डिंग दस परसेंट वाली ले लेता हूँ, बिल्डिंग दस परसेंट वाली ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। ओपनिंग डब्ल्यू डी वी इनकी आएगी तेरह लाख पचास हज़ार प्लस दो लाख पच्चीस हज़ार, ये बन रही है बेटे पंद्रह लाख पिछहत्तर हज़ार, पंद्रह लाख पिछहत्तर हज़ार, ठीक है। उसके बाद बिल्डिंग सी जो है पाँच परसेंट वाली है, तो बिल्डिंग पाँच परसेंट वाला ब्लॉक ये कितने की है, चालीस हज़ार रुपये की, चालीस हज़ार रुपये की, ठीक है। उसके बाद प्लांट वाला, अ, बना रहे हैं ब्लॉक और पंद्रह परसेंट वाला प्लांट एंड मशीनरी पंद्रह परसेंट ब्लॉक जो कि आ रहा है पैंतालीस हज़ार एक सौ प्लस अड़सठ हज़ार रुपये, ये आ रहा है एक लाख तेरह हज़ार एक सौ, एक लाख तेरह हज़ार एक सौ। एक और ब्लॉक बन रहा है प्लांट एंड मशीनरी का ही चालीस परसेंट वाला, ठीक है। ये बन रहा है सात हज़ार और इकतीस हज़ार अड़तीस हज़ार रुपये, थर्टी एट थाउजेंड रुपये। तो ये मैंने ओपनिंग डब्ल्यू डी वी लिख ली है, ओपनिंग डब्ल्यू डी वी ये, ये बनी, प्लस परचेजेस। परचेजेस की डेट कंसीडर नहीं करनी, मैंने आपको बताया। तो परचेजेस की डेट ना कंसीडर करते हुए किस किस में कौन कौन सी चीज़ें डली हुई हैं वो डाल लेते हैं। जैसे यहाँ पे बिल्डिंग, बिल्डिंग देखते हैं पहले, बिल्डिंग ये वाली है, बिल्डिंग ये वाली दस परसेंट की है, और बिल्डिंग एफ, बिल्डिंग एफ, तो बिल्डिंग डी जो है दस परसेंट वाली है और ये बिल्डिंग एफ भी दस परसेंट वाली है, ठीक है। तो बिल्डिंग डी और एफ ये जो दस परसेंट वाली हैं इनमें मैं इनको ऐड कर देता हूँ। बिल्डिंग यहाँ पे सिर्फ रेफरेंस के लिए लिख रहा हूँ और असेट काउंट नहीं होंगे वैसे। डी और एफ छः लाख और यहाँ पे दो लाख, आठ लाख रुपए, आठ लाख। बिल्डिंग पाँच परसेंट वाली है, हाँ ये रही पाँच परसेंट वाली, चार लाख रुपए की, ठीक है। तो ये हो गई मेरी, ये हो गई, ये हो गई। प्लांट देख रहे हैं हम, plant E F G H, तो प्लांट ई और एफ, ई और एफ और एच ये पाँच परसेंट वाले हैं, तो ये, ये और ये, तो इनको ऐड कर देता हूँ।
चार लाख नब्बे हज़ार प्लस दो लाख दस हज़ार प्लस एक लाख तीस हज़ार, ये आ रहे हैं बेटे आठ लाख तीस हज़ार के, आठ लाख तीस हज़ार, आठ लाख तीस हज़ार। अच्छा, उसके बाद प्लांट एंड मशीनरी चालीस परसेंट वाली, तो ये तो हो चुके मेरे, ठीक है। ये प्लांट एंड मशीनरी चालीस परसेंट वाली है, ये डेढ़ लाख की है, तो ये डेढ़ लाख रुपए यहाँ पे लिख। अच्छा, एक काम और करो, यहाँ पे बिल्डिंग डी और एफ मैं सिर्फ रेफरेंस के लिए रख रहा हूँ। और ये पाँच परसेंट वाली बिल्डिंग कौन सी है? पाँच परसेंट वाली ई है बिल्डिंग। रेफरेंस के लिए कहीं से कहीं तक भी असेट्स की काउंटिंग नहीं होनी है, ठीक है। प्लांट एंड मशीनरी ये आठ लाख तीस हज़ार वाली बनी थी, ई एफ और एच, ई एफ एच, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे ई डन है सर। इसी तरह एक बार ओपनिंग की अगर हम देखें, ओपनिंग की देखें, ए और बी, यहाँ पे ए और बी है, ए और बी है, ठीक है। ये सी है बिल्डिंग। सर लिख क्यों रहे हो जब हम लोगों ने काउंटिंग नहीं करनी? बेटे अभी बताता हूँ। प्लांट ए और बी पंद्रह परसेंट वाले हैं, ए और बी पंद्रह परसेंट वाले हैं, और सी और डी चालीस परसेंट वाले हैं। बेटे मैं इसलिए लिख रहा हूँ जिससे कि अब मेरे को जब बेचनी है, ये आ गया मेरे पास बेचने का डाटा, तो वहाँ पे मेरे को परसेंटेज नहीं दी हुई, तो जिससे कि डायरेक्टली मेरे को पता चल जाए ये कौन से ब्लॉक से रिलेट करती है। जैसे इसने कहा बिल्डिंग ए बेची, अब बिल्डिंग ए दस परसेंट वाले ब्लॉक की है क्योंकि मैंने यहाँ पे लिख दिया, तो माइनस सेल्स, ठीक है, दस परसेंट वाली ब्लॉक की बिल्डिंग को बेचा और तेरह लाख रुपए आए, तेरह लाख रुपए आए, ठीक है, तो ये तेरह लाख रुपए यहाँ पे माइनस हो जाएंगे। उसके बाद प्लांट बी बेचा, प्लांट बी कहाँ पे है? प्लांट बी यहाँ पे है, ये रहा प्लांट बी, ठीक है ना, पंद्रह परसेंट वाले ब्लॉक में, ठीक है। और उसके बाद प्लांट डी कहाँ पे है? प्लांट डी यहाँ पे है इस वाले ब्लॉक में, और प्लांट सी कहाँ पे है? प्लांट सी भी यहाँ पे है। तो ये दोनों तो, ये दोनों तो हमारे चालीस परसेंट वाले ब्लॉक से रिलेट करती हैं, ये भी चालीस परसेंट वाले ब्लॉक से रिलेट करता है, ये भी चालीस परसेंट वाले ब्लॉक से रिलेट करता है, ये पंद्रह परसेंट वाले से रिलेट करता है। तो यहाँ पे <coughs> बीस हज़ार रुपये यहाँ पे माइनस होएंगे, ठीक है, और यहाँ पे माइनस होएंगे <coughs> इक्कीस हज़ार पाँच सौ प्लस बत्तीस हज़ार रुपये, fifty three thousand five hundred rupees, fifty three thousand five hundred rupees.
डन, ओके, बस अब तो काम हो गया मेरा। मेरे पास ब्लॉक 10% वाली बिल्डिंग देख रहा हूँ, तो ओपनिंग है 15,75,000 रुपये प्लस 8 लाख रुपए की बिल्डिंग और परचेज की, माइनस 13 लाख रुपए की बिल्डिंग बेच दी, तो ये आ गए दस लाख, दस लाख पिछहत्तर हज़ार रुपये क्लोजिंग। उसके बाद यहाँ पे 40,000 रुपये की ओपनिंग पड़ी हुई थी, 4 लाख की और खरीद ली, बेची कुछ है नहीं, तो 4,40,000 रुपये हो गए बेटे। यहाँ पे 1,13,100 की हमारे पास ओपनिंग थी, प्लस 8,30,000 की और खरीदी, माइनस कर दी 8,20,000 रुपये की, तो 9,23,100 आ रहा है, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने ब्लॉक 4 में 38,000 रुपये की ओपनिंग आ रही थी, 1.5 लाख रुपए का और ख़रीदा और माइनस कर दिया 53,500 के, तो बेटे ये आ रहा है 1,34,500, ठीक। ये आ गया W D V as on 31/3/2022, ठीक है। अब इसके ऊपर डेप्रिसिएशन लगेगा, डेप्रिसिएशन इसका 10% लगेगा, तो 10,75,000 इंटू 10% इंटू 10%, ये आ गया 1,07,500 रुपये, ठीक है। फिर आ गया 4,40,000 इंटू 5%, 22,000 रुपये, ठीक है। उसके बाद आया 9,23,100 इंटू 15%, 1,38,465 रुपये। और उसके बाद लास्ट आ रहा है 1,34,500 इंटू 40%, ये आ रहा है 53,800 रुपये। बस ये डेप्रिसिएशन माइनस किया और अब आएगी डब्ल्यू डी वी, प्लीज़ ध्यान से देखिएगा, एज ऑन 1/4/2022, ठीक है। ये माइनस करके आया 80,700 रुपये, ठीक है। साथ साथ कर देना चाहिए था, 23,100 माइनस 138,465, ये आ रहा है 784635, 4,40,000 रुपये इंटू 5 इस करके आ रहा है 4,18,000 रुपये बेटे, और 10,75,000 रुपये इंटू 10% माइनस कर, ठीक है। मैच कर लीजिए, क्या इतना ही आ रहा है डेप्रिसिएशन, ये 22,000, 138,465 एंड 80,000, यहाँ पे कैसे, अच्छा डेप्रिसिएशन तो यही आ रहा है ना, अस्सी तिरपन हज़ार आठ सौ, ठीक है। तो ऐसे डेप्रिसिएशन क्लेम होगा। तो ये है मेरा सेक्शन 32। समझ में आ गई बात? हाँ सर, बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गई बात। तो अब आपको किसी भी तरीके का क्वेश्चन मिले, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11 आप अटेम्प्ट नहीं करेंगे, क्वेश्चन नंबर 11 अटेम्प्ट नहीं करेंगे, क्वेश्चन नंबर हम्म, 12 आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, ट्राई कीजिएगा अपने आप, ठीक है। तो ये मैंने आपको डेप्रिसिएशन बताया, डब्ल्यू डी वी मेथड से डेप्रिसिएशन कैसे क्लेम करना होता है, ठीक है, जिसमें मैंने आपको पहली बात समझाई है अभी तक कि for every block of asset हम लोगों ने क्या वर्किंग करनी है, ओपनिंग डब्ल्यू डी वी उस पर्टिकुलर ब्लॉक की प्लस उस ब्लॉक में मतलब same category plus same percentage वाले असेट्स को इकट्ठा रखना, इसे हम ब्लॉक ऑफ असेट कहते हैं। तो उस ब्लॉक से रिलेटेड जो भी सेम परसेंटेज वाले डेप्रिसिएशन वाले असेट्स हैं वो आपको वहाँ पे डालने हैं परचेजेस में, इररिस्पेक्टिव ऑफ द डेट्स। तो मैं यहाँ पे अगर लिख दूँ आपको, सर लिख दो आप, irrespective of date of purchase, ठीक है, उसे ऐड करना ही करना है पूरे अमाउंट से। और इसी तरीके से, इसी तरीके से यहाँ पे मैं आपको लिख रहा हूँ irrespective of date of sale, ठीक है, आपने माइनस करना ही करना है। तो उस साल में जो भी आपने परचेजेस किए, किसी भी डेट पे परचेज किए ऐड करेंगे, किसी भी डेट पे सेल किए माइनस करेंगे। सर एक चीज़ समझ में नहीं आ रही, बोलो बेटे। सर आपने जो पिछले क्वेश्चन में, ये वाला जो क्वेश्चन आपने अपने आप से बनाया था, ये 2 लाख रुपए का असेट था, हाँ, इसे 25,000 में बेच दिया, हाँ, खरीदा कब था? अगस्त में, और बेचा कब? मार्च में। तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रोक्सीमेटली 8 मंथ्स का डेप्रिसिएशन सर गया कहाँ? बेटे यही तो दिक्कत है कि वो गया कहाँ, आप लोग ये सोच रहे हो। आप थोड़ा सा विजन अपना और ब्रॉड करो बेटे। जब वो दो लाख, चार लाख रुपए का, दो लाख रुपए का असेट यहाँ पे मिलके 4 लाख रुपए का हो गया, वो बेचा कितने का? 25,000 का। तो अगर सीधी सीधी बात करूं विदाउट डेप्रिसिएशन, तो 2 लाख रुपए की चीज 25,000 रुपए की बेच दी, तो बची कितने की? 1,75,000 रुपए की। अब वो 1,75,000 रुपए यहां पे छुपा हुआ है ना, क्योंकि अब एक बात देखो, दूसरे एंगल से देखें तो यहाँ पे दो असेट हैं, एक 2 लाख का, दूसरा भी 2 लाख का, तो टोटल 4 लाख रुपए के असेट है। जब एक असेट 2 लाख रुपए वाला निकल गया तो यहाँ पे तो वैल्यू कितनी बचनी चाहिए थी? 2 लाख रुपए की बचनी चाहिए थी ना। क्या 2 लाख रुपए की असेट बच रही है? नहीं, यहाँ पे 3,75,000 दिख रहा है। मतलब 2 लाख रुपए का जो असेट बचा हुआ है और जो असेट बिक गया उसके 1,75,000 रुपए की कॉस्ट जो है, जो बचा हुआ 2 लाख वाला असेट है उसके ऊपर अपलोड हो गई, मतलब 3,75,000 का असेट बन गया वो, और उसके ऊपर हम डेप्रिसिएशन क्लेम कर रहे हैं। समझ में आई बात या नहीं? क्लियर है? देखो एक एग्जांपल और लेता हूं आपके सामने क्लियर करने के लिए, ठीक है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनो। एक एग्जांपल ले रहे हैं।
ठीक है, मेरे पास ओपनिंग डब्ल्यूडीवी है बिल्डिंग टेन परसेंट वाले ब्लॉक की और ओपनिंग डब्ल्यूडीवी बिल्डिंग फाइव परसेंट वाले ब्लॉक की, इसकी है दस लाख रुपए और इसकी है पचास लाख रुपए। ठीक, यहाँ पे परचेजेस की, ध्यान से सुनना, परचेजेस की यहाँ पे बिल्डिंग परचेज की ए बी सी, तीनों दो लाख रुपए की, तीनों ही दो लाख रुपए की, तो छह लाख रुपए की टोटल बिल्डिंग यहाँ पे परचेज की। डन। यहाँ पे एक बिल्डिंग परचेज की, यहाँ पे पी और क्यू दो बिल्डिंग परचेज की, एक पंद्रह लाख रुपए की परचेज की और एक बीस लाख रुपए की परचेज, तो टोटल पैंतीस लाख रुपए की यहाँ पे दो बिल्डिंग परचेज की। ठीक, ओपनिंग मान लेते हैं कि एक ही बिल्डिंग यहाँ पे थी और यहाँ पे भी एक ही बिल्डिंग थी। ठीक, ओके। अब ध्यान से सुनो, सेल्स, सेल्स ध्यान से सुनना, मैंने एक बिल्डिंग सेल की ए, एक बिल्डिंग सेल की ए और वो कर दी पांच लाख रुपए की सेल। ठीक, यहां पे एक बिल्डिंग सेल की पी, एक ही बिल्डिंग सेल की पी और वो केवल और केवल दो लाख रुपए की सेल, दो लाख रुपए की सेल। मैंने आपको डेप्रिसिएशन निकालना कैसे सिखाया? Opening plus purchases minus sales, जो बचेगा उसके ऊपर डेप्रिसिएशन लगा दो। तो उसके हिसाब से चलें तो सोलह लाख, सोलह लाख में से पांच लाख गए, ग्यारह लाख, ग्यारह लाख और ग्यारह लाख रुपए पे डेप्रिसिएशन लगा दोगे एक लाख दस हजार रुपए का, कहानी ओवर, डन। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पे बात करें, इसी तरीके से यहाँ पे बात करें तो पचास लाख प्लस पैंतीस लाख, पिचासी लाख, पिचासी लाख में से दो लाख रुपए गए तो एटी थ्री लाख, तिरासी लाख रुपए बचे। और तिरासी लाख रुपए पे, तिरासी लाख रुपए पे डेप्रिसिएशन लग जाएगा eighty three lakh into five percent, चार लाख पंद्रह हजार रुपए का, काम खत्म। तो अब आपके दिमाग में आ रहा है सर ए बेची है, दो लाख की खरीदी थी और उसी साल में हम लोगों ने पांच लाख रुपए की बेच दी, सर तीन लाख रुपए का प्रॉफिट कहां गया? और प्रॉफिट तो कैपिटल गेन में डील करते हैं, इसी वजह से यहां पे कुछ नहीं दिखाया क्या? नहीं बेटे, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कहीं से कहीं तक भी। अभी तक हम लोग पीजीबीपी में ही चल रहे हैं, कैपिटल गेन के चैप्टर में शिफ्ट नहीं हुए। ठीक है, यहां पे क्या किया हम लोगों ने, ये जो दो लाख वाली मशीनरी पांच लाख रुपए की बेच दी, तो इससे तीन लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ। अब थोड़ा सा दिमाग लगाओ, ये दस लाख रुपए वाली मशीन और ये दो लाख रुपए वाली दो मशीन, तो टोटल कितने की बनती हैं? ये दस लाख प्लस दो दो लाख रुपए की चौदह लाख रुपए की बनती हैं। लेकिन यहां पे कितने की दिखाई दे रही है? ग्यारह लाख रुपए की क्लोजिंग डब्ल्यूडीवी। क्यों? वो जो तीन लाख रुपए का गेन था वो बची हुई मशीनरी की कॉस्ट को खा गया।
बची हुई मशीनरी की कॉस्ट को खा गया, और बची हुई मशीनरी की बिल्डिंग की कॉस्ट जो है वो कम बची है और उसके ऊपर अब डेप्रिसिएशन भी कम ही लग रहा है। और यही बात हम लोगों के 5% वाले ब्लॉक में भी हुई। 50 लाख रुपए की एक बिल्डिंग थी, नई बिल्डिंग खरीदी पी 15 लाख रुपए की और ये 20 लाख रुपए की। जब हम लोगों ने पी बेच दी तो पी तो 15 लाख रुपए की बिक गई ना, तो अब 50 लाख रुपए वाली ये और ये मिलके कितने की होनी चाहिए, 70 लाख रुपए की होनी चाहिए। लेकिन ये 70 लाख रुपए की नहीं दिख रही। फिर कहाँ गई 70 लाख रुपए की? यहाँ पे जो 15 लाख रुपए की मशीनरी दो लाख, 15 लाख रुपए की बिल्डिंग 2 लाख रुपए में बेच दी, तो वो जो 13 लाख रुपए का लॉस हुआ उसे हम कैपिटल गेन में नहीं लेके गए, उसे हम लोगों ने बची हुई बिल्डिंग की कॉस्ट पे अपलोड कर दिया। 70 लाख रुपए प्लस 13 लाख रुपए उस पर अपलोड किया और वो कितने की बन गई है अब, 83 लाख रुपीस की, और 83 लाख रुपीस की बन गई है। अब उसके ऊपर डेप्रिसिएशन क्लेम हो जाएगा। तो एक तरह से जो हमारा लॉस हो रहा था, अभी हम कैपिटल गेन के चैप्टर में नहीं भाग रहे, अभी हमारे पास ब्लॉक है तो उन्हीं वाली बची हुई। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि एक ड्राम है उसमें अब कुछ भी डाल दो। जैसे एक एग्जाम्पल लें, एक एग्जाम्पल लें, ये मेरे पास ग्रोफर्स का बैग है, ठीक है, ये ग्रोफर्स का बैग है और इसके ऊपर लेट से 15% का टैग लगा हुआ है। कितने का टैग लगा हुआ है? 15% का। तो इसके, इसमें मैंने ये माउस डाल दिया, इसमें मैंने ये मोबाइल फ़ोन डाल दिया, इसमें मैंने ये कैलकुलेटर डाल दिया। ये कैलकुलेटर 2 लाख रुपए का बेटे, ये मोबाइल 5 लाख रुपए का, कितने हो गए 7 लाख रुपए, और ये माउस जो है 1 लाख रुपए का। तो पहले 7 लाख रुपए हो गए और ये अब हो गए 8 लाख रुपए। लेकिन अब इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, 15%, तो ये 15% पे डेप्रिशिएट हो जाएंगे। अब, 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 अब जब मैंने, जब मैंने ये निकाला माउस, माउस निकाल के मैंने बेच दिया 2 लाख रुपए में, तो 8 लाख रुपए का बैग था ये, 8 लाख रुपए में से 2 लाख रुपए का माउस चला गया, तो अभी बैग की कीमत कितनी बची, इसमें असेट कितने बचे हैं ये नहीं सोचो, बैग की कीमत कितनी बची, 6 लाख रुपए, और वो 6 लाख रुपए पे मेरा डेप्रिसिएशन लग जाएगा। तो ब्लॉक ऑफ असेट क्या है, एक ड्रम हो गया जिसमें आपके सारे के सारे असेट डले हुए हैं। समझ में आती है बात? तो इस हिसाब से सोच के चलना, थोड़ा सा ब्रॉडर व्यू लेना पड़ेगा जब हम डेप्रिसिएशन की बात कर रहे हैं। हम लोग असेट के हिसाब से डेप्रिसिएशन नहीं लगा रहे, इस बात को दिमाग में बांध लो अच्छी तरीके से। डन। चलो सर आगे चलो। अब बेटे ध्यान दो, मैंने आपको कहा, मैंने आपको कहा कि डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन डेट वाइज नहीं लगता, ठीक है। लेकिन अब ध्यान से एक बात सुनना, डेप्रिसिएशन डेट वाइज नहीं लगता, लेकिन एक आपको एक एनालिसिस बताता हूं, नोट कर लीजिएगा अपने नोटबुक्स में, क्योंकि ये आपका इसमें मिलेगा नहीं शायद, ठीक।
ठीक है, मैं अपना पॉइंट समझाने के लिए बिल्डिंग टेन परसेंट वाला ब्लॉक ले रहा हूं हर केस में, बिल्डिंग टेन परसेंट वाला, ठीक है। Opening W D V, opening W D V हर केस में ए बी सी है, ठीक है ना, और प्लस परचेजेस पी क्यू आर तीन बिल्डिंग है, ठीक है। ये case number one, case number two, case number three, case number four, important चीज़ है, प्लीज जरा ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। लेट से ओपनिंग डब्ल्यू डी वी हर केस में दस लाख रुपए, दस लाख रुपए, दस लाख रुपए, दस लाख रुपए, तीनों असेट की मिलाकर। बिल्डिंग परचेज की है पी क्यू आर लेट से चार चार लाख रुपए की, तो चार तीन बारह, तो बारह लाख रुपए की परचेज यहाँ पे हो गई, बारह लाख रुपए की परचेज यहाँ पे हो गई, बारह लाख रुपए की परचेज यहाँ पे और बारह लाख रुपए की परचेज यहाँ पे। अब इशू आएगा सिर्फ और सिर्फ सेल का। ध्यान से सुने, ध्यान से सुने, अभी तक हम लोगों ने क्या किया, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर समझिएगा। आपने असेट बेचे, केस नंबर वन देख रहा हूं मैं, आपने बिल्डिंग बेची, बिल्डिंग बेची, any number of building, any number of building but not all, सारी नहीं बेची। A B C P Q R, कितनी बिल्डिंग है आपके पास? छह। छह में से आप कोई भी पांच बेच दो, मेरे को मतलब नहीं है, लेकिन एक बची हो, आधी बची हो, मतलब कुछ बचा हुआ उसमें बिल्डिंग, ठीक है ना। मैं कहता हूं कि आपने सारी मिला के, सारी मिला के ट्वेंटी वन लैक्स की भी बेच दी। कितने की बेच दी? ट्वेंटी वन लाख की। तो ओपनिंग दस लाख प्लस परचेजेस बारह लाख, बाईस लाख माइनस सेल किया इक्कीस लाख रुपए का, तो आपके पास बच रहा है एक लाख रुपए। एक लाख रुपए आपके पास बच रहा है और उस एक लाख रुपए के ऊपर आपका डेप्रिसिएशन लग जाएगा टेन परसेंट से, जो कि आएगा टेन थाउजेंड रुपीज। ये बात समझ में आ गई या नहीं आ गई? Clear? Any number of building but not all. Now please ध्यान से सुनिएगा, आपने एनी नंबर ऑफ बिल्डिंग बेची बट नॉट ऑल, जैसे मैंने पहले लिखा था, लेकिन ध्यान से सुने, आपने अब चाहे एक बिल्डिंग बेची, क्योंकि एनी नंबर बेचनी ना, तो एक भी बेच सकते हैं, दो भी बेच सकते हैं, तीन भी बेच सकते हैं। मैं कह रहा हूं आपने एक बिल्डिंग बेची ए, वो प्राइम लोकेशन पे थी और उस बिल्डिंग को बेचने पे आपको 25 लाख रुपए मिल गए। कितने मिल गए? 25 लाख। तो अब आपकी वैल्यू क्या आ रही है? 10 ओपनिंग प्लस परचेजेस 12 लाख, 22 लाख माइनस सेल्स जो कि 25 लाख है, तो ये तो वैल्यू नेगेटिव चली जाएगी ब्लॉक की, और नेगेटिव ब्लॉक पे डेप्रिसिएशन नहीं लगता। तो यहाँ पे वैल्यू लिखी जाएगी बेटे निल, और आपका डेप्रिसिएशन नहीं आएगा। सर यहाँ पे 5 बिल्डिंग बची हुई है अभी तक, बेटे 5 बची हुई है तब भी डेप्रिसिएशन नहीं लगेगा, क्योंकि समझो इस बैग में, इस बैग में 6 बिल्डिंग थी और इस 6 बैग की बिल्डिंग की, इस बैग की वैल्यू जो आ रही थी वो आ रही थी 22 लाख रुपए, लेकिन इसमें से एक बिल्डिंग निकली, एक बिल्डिंग निकल के गई और वो एक बिल्डिंग निकलने के साथ ही ये पूरा बैग खत्म हो गया, क्योंकि उस बिल्डिंग की ने बेच के कितने रुपए कमा के दे दिए, ब्लॉक से ज्यादा पैसे कमा के दे दिए। कितने कमा के दे दिए? 25 लाख रुपए। तो 22 लाख रुपए का तो पूरा ब्लॉक ही आ रहा था। अब 25 लाख रुपए आ गए तो नेगेटिव वैल्यू हो गई, तो ब्लॉक पे अब डेप्रिसिएशन आगे से नहीं लगेगा। समझ में आ गई बात? पक्का। और साथ ही साथ ध्यान से सुनो, साथ ही साथ अब आप यहां पे कैपिटल गेन में एंटर हो जाओगे। अभी तक नहीं हुए थे, अब हो जाओगे, क्योंकि ब्लॉक खत्म हो रहा है हमारा। अरे सर हाँ, ब्लॉक खत्म हो रहा है। ब्लॉक की वैल्यू, ब्लॉक की सेल कंसीडरेशन कितनी आई है? ब्लॉक की सेल कंसीडरेशन आई है आपकी 25 लाख रुपीस पूरे ब्लॉक की। और ब्लॉक की कीमत कितनी थी? ब्लॉक की WDV, WDV of block of asset कितनी थी आपकी? 22 लाख रुपए। तो ये 3 लाख रुपए का आपको कैपिटल गेन हो गया। और ध्यान से सुन लेना इस बात को, प्लीज प्लीज ध्यान से सुनो, जब भी डब्ल्यूडीवी असेट्स बिकते हैं उनमें अगर कैपिटल गेन होगा तो वो हमेशा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा। कौन सा कैपिटल गेन होगा? हमेशा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा। तो ये आया आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 3 लाख रुपए। पल्ले पड़ती है मेरी बात? हाँ सर, कुछ कुछ तो समझ में आ रही है बेटे, सारी समझ में आएगी ध्यान से सुनोगे तो, ठीक है। अब ध्यान से फिर दोबारा थर्ड केस ले रहा हूं। सेकंड केस समझ में आया? कुछ बिल्डिंग बेची, 5 बेच दी 25 लाख की तो भी यही आंसर आएगा, 2 बेची तो भी यही आएगा, 1 बेची तो भी यही आएगा। समझाना ये चाह रहा हूं, जितने का ब्लॉक बचा हुआ है परचेजेस करने के बाद, अगर सेल वैल्यू ब्लॉक की कॉस्ट से ज्यादा हो गई तो वो कैपिटल गेन में मूव हो जाएगा और बचे हुए असेट्स पे अब डेप्रिसिएशन नहीं लगेगा, क्योंकि पूरे ब्लॉक की वैल्यू ऑलरेडी रिकवर हो गई है। डन सर, चलें आगे।
अब थर्ड केस प्लीज जरा ध्यान से सुनिएगा। ओपनिंग डब्ल्यूडीवी एबीसी असेट्स की, एबीसी बिल्डिंग की 10 लाख रुपए, परचेज की पी क्यू आर तीन बिल्डिंग और 12 लाख रुपए की, टोटल हो गई 22 लाख रुपए। अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, इस बार, इस बार हम सेल कर रहे हैं, ध्यान से सुनिए, इस बार हम सेल कर रहे हैं ऑल बिल्डिंग, सारी बिल्डिंग सेल कर दी हम लोगों ने, ए बी सी और पी क्यू आर, छह की छह बिल्डिंग सेल कर दी हैं, ध्यान से सुनना, और वो छह की छह बिल्डिंग सेल की केवल और केवल 18 लाख रुपए की। कितने की? 18 लाख रुपए की। तो इस बार वैल्यू बच रही है, हाँ सर, 10 प्लस 12 कितनी हो गई 22, 22 में से 18 गए, 4 लाख रुपए बच रहे हैं बेटे, 4 लाख रुपए तो बच रहे हैं, लेकिन असेट नहीं बच रहा, असेट ही नहीं बच रहा, तो अगेन डेप्रिसिएशन तो लगेगा ही नहीं क्योंकि असेट ही नहीं है। तो इस बार भी जो आपकी ब्लॉक की वैल्यू है बेटे वो लिखी जाएगी निल। इंटरप्रिटेशन क्या निकला? डेप्रिसिएशन जब लगता है जब ब्लॉक में असेट भी हो, चाहे एक भी असेट हो, ब्लॉक में असेट भी हो प्लस ब्लॉक की वैल्यू पॉजिटिव भी आ रही हो। डेप्रिसिएशन तब लगता है जब ब्लॉक में असेट भी एग्जिस्ट करता हो, असेट एग्जिस्ट करता हो plus value plus opening plus purchases minus sale जो है पॉजिटिव आ रही हो, पॉजिटिव आ रही हो, ठीक है ना, more than equal to zero आ रही हो, इक्वल टू नहीं मोर देन जीरो आ रही हो, ठीक है ना। तो डेप्रिसिएशन तभी लगेगा जब आपके ब्लॉक में असेट पड़ा हो प्लस आपकी असेट की प्लस जो वैल्यू है लास्ट फिगर जो है opening plus purchases minus sale positive आ रही हो, तभी डेप्रिसिएशन लगेगा। तो यहां पे भी डेप्रिसिएशन नहीं लगेगा और यहां पे भी बेटे मूव हो जाओगे आप कैपिटल गेन में। यहां पे क्या मूव होगे, यहां पे सेल कंसीडरेशन है आपकी 18 लाख रुपए, जबकि minus WDV of block of asset है आपकी 22 लाख रुपए। तो ये 4 लाख रुपए का आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस हो गया। गेन होगा तो भी शॉर्ट टर्म होगा, लॉस होगा तो भी शॉर्ट टर्म होगा, अगर डब्ल्यूडीवी एसेट्स की केस की वैल्यू बात हो रही है तो। डन। इसी तरीके से अब फिर दोबारा ध्यान से सुनो, केस नंबर 4, ओपनिंग 10 लाख प्लस परचेजेस की 12 लाख रुपए की, अब सेल कर रहे हो ऑल बिल्डिंग, सारी की सारी बिल्डिंग सेल हो रही है, सारी की सारी बिल्डिंग सेल हो रही है, लेकिन सारी की सारी बिल्डिंग सेल हुई 27 लाख रुपए की। तो बेटे 27 लाख रुपए की हुई, इस बार तो वैल्यू भी नेगेटिव जा रही है आपकी और एसेट तो है ही नहीं, तो अल्टीमेटली डब्ल्यूडीवी हो गई आपकी निल, डब्ल्यूडीवी हो गई आपकी निल, तो डेप्रिसिएशन तो नहीं लगेगा, मूव हो जाओगे अगेन कैपिटल गेन में, और कैपिटल गेन में मूव होके सेल कंसीडरेशन आ जाएगी 27 लाख माइनस ब्लॉक ऑफ असेट कितना हो गया 22 लाख, तो 5 लाख रुपए का आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आ गया, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आ गया। समझ में आती है बात? तो ये एनालिसिस बहुत ध्यान से समझ लेना हर तरीके से, ठीक है। तो ये एक क्लास मेरी कंप्लीट मैं यहाँ पे मान लेता हूँ, एक जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया वो करके रखना, ज़्यादा हैवी इस क्लास को करना नहीं चाहता, ठीक, डन है। बाकी नेक्स्ट क्लास में करेंगे डेप्रिसिएशन, अभी दो एक क्लासेस तक तो एक एक घंटे की क्लास की बात करें तो चलेगा, वरना तो मेरी कोशिश रहती है कि काफ़ी खिंचवा दूं। और आप भी अगर डेप्रिसिएशन एक बारी में समझाना चाह, समझना चाहते हैं तो दो क्लासेस तो इकट्ठी देखिएगा डेप्रिसिएशन की, ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। Thank you friends.